सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास आ, कोई भी कंपनी का Mobile है और कोई भी कंपनी का सिम है और आपको आपके Mobile में कुछ इस तरह से प्रॉब्लम देखने को मिलती है इनवैलिड इनपुट, अगर आपको ये पॉपअप जो है बार बार शो हो रहा है आपके Mobile में, तो आपको क्या करना है आज के वीडियो में आपको डिटेल में बताने वाला हूं। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इनवैलिड इनपुट यहाँ पर अगर आपको बार बार ये पॉपअप आ जाता है, जैसे आप ओके करते हैं तो फिर थोड़ी देर थोड़ी देर के बाद फिर से आपको ये पॉपअप मिलेगा। अगर आप यहाँ पर कैंसिल करते हैं तो फिर से आपको ये पॉपअप देखने को मिलता है। तो अगर आपको ये बार बार देखने को मिल रहा है पॉपअप, तो आपको क्या करना है आज के वीडियो में डिटेल में बताऊँगा। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो इसका सॉल्यूशन क्या है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको आपके Mobile में यहाँ पर एयरप्लेन मोड देखने को मिलेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं फ़्लाइट मोड हम जिसको बोलते हैं, मेरे Mobile में है। आपको अपने एयरप्लेन मोड को, फ़्लाइट मोड को ऑन कर देना है। जैसे ही आप ऑन करेंगे तो आप देखेंगे आपकी जो प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी। आपको 10 सेकंड तक आपकी जो एयरप्लेन मोड है, फ़्लाइट मोड है, उसको ऑन रखना होगा, फिर यहाँ पर बंद कर देना है। 10 सेकंड तक आपको इसको ऑन रखना होगा। फ़्लाइट मोड ऑन ऑफ करने के बाद आप देखेंगे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी सॉल्व नहीं होती है तो आपको क्या करना है, आपके Mobile में आपको यहाँ पर वाईफाई होगा, सबके Mobile में होता है ये वाईफाई। अगर आप वाईफाई से कनेक्टेड हैं तो आपको करना क्या है, अपने वाईफाई को बंद कर देना है। दो घंटों के लिए आपको इसको ऑफ रखना होगा। सिर्फ दो से तीन घंटों के लिए आप इसको ऑफ रखिएगा। Then आप जब देखेंगे ये ऑफ करने के बाद तो आपकी जो प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी। फिर आपको ये इनवैलिड इनपुट का जो एरर है वो पॉपअप है वो शो नहीं होगा। तो ये काम आपको करके देख लेना है। Then उसके बाद अगर फिर भी आपको प्रॉब्लम आती है तो मैं आपको बता देता हूँ आपको क्या करना है गाइज़। आपको यहाँ पर आपके Mobile में सिम होगी, आपको अपनी सिम को यहाँ पर निकालना होगा। कुछ इस तरह से आपको सिम देखने को मिलेगी, आपको उसको बैक से देखना है। कुछ इस तरह से बैक से सिम देखने को मिलती है। तो आपको यहाँ पर इस पार्ट को जो है किसी साफ़ कपड़े से साफ़ करना होगा अच्छे से, और यहाँ पर हो सके तो आप पेट्रोल से इसको अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा साफ़ कपड़े से। तो आप फिर इसको अपने Mobile में फिर से डालकर चेक करिएगा तो आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सब करने के बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको सिंपल सा काम करना होगा, अपनी सिम को यहाँ पर आपको अपग्रेड करना होगा, नई सिम आपको डालनी होगी गाइज अपने Mobile के अंदर। सेम नंबर रखिएगा, अपने प्रोवाइडर पर जाके जिस भी कंपनी का आपका सिम है उस प्रोवाइडर पर जाकर आपको न्यू सिम निकलवा लेनी है, सेम नंबर रखना है, फिर वो न्यू सिम डालकर देखनी है, कभी भी आपको ये पॉपअप जो है नहीं आएगा। सो यही कुछ सोल्यूशन थे। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइस बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.